चतिसगर के पूर्वर सीम और कॉंगरिस नेता भुपेश बगहेल कहते हैं कि एडी जो चाहे कारवाई कर सकती है जब मेरा नाम एफायार में है तो अधिकारियों के नाम भी शामिल होने चाहिए थे लेकिन उनके नाम का उलेख भी नहीं किया गया है इसका साफ मतलब है कि वे मुझे निशाना बना रहे हैं और मुझे बदनाम करने की कोशिश कर रहे हैं चुनावी बॉंड पर शतिसगर के पूर्व सीम और कॉंग्रिस नेता हुपेश बगेल ने ये भी कहा कि ये पिछले 10 साल का सबसे बड़ा घोटा रहा है भारती जनता पार्टी लोगसभा चुनाओ हार गई है और इस वज़ाए से वे बदनाम करने के लिए नए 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 अहें अधिकारीगान यंदा फैयर में अधिकारीगान और को जब बन in आम नें में अवह करो देने हैं ड तक जाज करती रही वो पूरे खंगाज चुके कहीं कुछ नहीं मिला और जो असीम दास है वो भी रिट्रेक्शन कोड में प्रस्तूत कर चुके हैं कर चुके हैं दूसरे लोग जो सबसे वड़ी बात यह है कि जनरल कॉंसलेट अब मत दुबई में भारा सरकार की जो कॉंसले पास पडर है है उसके बात यह मैं इसके जिम्मेदारी नहीं लेता है तो इस पास है कि उसके वह आपने आप में बात खंड요 यह बांड इसके पास गया है वो आखिर एडी आईटी के पहले नोटी सी अच्छापा पड़े हैं और उसके बाद 14 कंपनिय इसको पैसा दिये हैं तो लगातार ये दबाव और धमकी के माध्धम से कि चंदा उगाही करने का जो आरोप है पुरू देश देश में ये पिछले दस साल में सबसे बड़ा घोटाला है इसका इस पस्ट अर्थ है कि वो राज नाज जाओ लोग सभाज सुनाओ भारती जन्ता पार्ट के हार चुकी है और इस काहां से बदनाम करने के नए-नेहत पं अगलत यह है कि यूडबलू में फाइयार दर्ज हुआ है नोटिस कब देती हो देखते हैं आपने कुछ सब्सक्राइब